दोस्तों, आज के टाइम पे जहां शराब एक कंट्रोवर्शियल इशू बन गया है, वहीं इसकी बिगर पिक्चर समझना हमारे लिए और भी ज़्यादा ज़रूरी हो गया है।
शराब घोटाले के मामले में दिल्ली के डिप्टी सीएम manish sisodia को cbi ने गिरफ्तार कर लिया। बताया जा रहा है कि सिसोदिया cbi के सवालों का सही जवाब नहीं दे पाए।
arvind kejriwal को खत्म करो, arvind kejriwal के आसपास एक एक शख्स को बर्बाद करो, पकड़ के जेल में डालो।
रोड शो करने से भ्रष्टाचार नहीं छुप सकता।
और आज के इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे, जैसे कि ये Liquor Policy होती क्या है, इसको बनाता कौन है और इसको इम्प्लीमेंट कैसे करा जाता है, क्यों इंडिया में हर एक स्टेट की अपनी Liquor Policy है पर एक नेशनल पॉलिसी नहीं, और तो और क्या अभी दिल्ली के अंदर एक्साइज कंट्रोवर्सी चल रही है। और इस वीडियो के एंड में हम ये भी देखेंगे कि शराब की वजह से हमारे हेल्थ, फाइनेंस और समाज पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है।
तेरे को हम इसका वास्ते ही बोलता था कि दारू मत पी, मत पी, मत पी, दारू खराब चीज है।
चैप्टर 1, क्या है ये Liquor Policy और क्यों इंडिया की हर स्टेट में ये अलग है? दोस्तों, सिंपल लैंग्वेज में अगर कोई भी स्टेट के अंदर शराब की मैन्युफैक्चरिंग, प्रोडक्शन, ट्रांसपोर्टेशन या फिर सेलिंग को रेगुलेट करने के लिए कोई भी लॉ बनाया जाता है तो उसको स्टेट की Liquor Policy कहते हैं। पर सबसे बड़ा सवाल ये है कि ऐसा कहाँ लिखा गया है कि स्टेट्स के पास पावर है ये पॉलिसीज बनाने की। तो दोस्तों, हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के सेवेंथ शेड्यूल के अंदर तीन तरह की लिस्ट दे रखी है और दोस्तों इसी स्टेट लिस्ट के अंदर ये बात साफ कर दी गई है कि जो भी शराब ह्यूमन कंजम्पशन के लिए बनाई जाएगी उसके ऊपर लॉ बनाने का राइट सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट के पास है। और दोस्तों इसी वजह से हर एक स्टेट की पॉलिसीज अलग रहती है शराब पे। चैप्टर 2, शराब को कौन और कैसे रेगुलेट करता है। आप सबको ये याद तो होगा कि ईयर 2017 के अंदर जीएसटी लाया गया था, पर अल्कोहल को इसके एम्बिट में नहीं रखा गया था for the very simple reasons. पहला ये कि इंश्योर हो सके कि स्टेट्स के पास भी खुद के खर्चे के लिए पॉकेट मनी रहे, यानी कि उनका खुद का रेवेन्यू रिसोर्स रहे। और दूसरा ये ताकि प्राइजेस शराब के इतने हाई रखें जिससे कि उसकी कंजम्पशन को लिमिट करा जा सके। अब शराब पे जीएसटी तो लगने से रहा, तो बचा क्या? इंडिया का पुराना टैक्सेशन सिस्टम। जी हाँ, आज भी इंडिया के अंदर शराब के ऊपर वैल्यू एडेड टैक्स और एक्साइज ड्यूटी ही लगाई जाती है, जो कि स्टेट गवर्नमेंट लगाती है। और वहीं अगर शराब इंपोर्टेड हो तो उसके ऊपर एडिशनल कस्टम्स ड्यूटी भी लगाई जाती है। और इन्हीं टैक्सेस को रेगुलेट करने के लिए दोस्तों इंडिया की हर एक स्टेट के अंदर अपना अलग एक्साइज डिपार्टमेंट है, जो कि ये डिसाइड करते हैं कि शराब पे कितना और कैसे टैक्स लगाया जाएगा। और इसी पॉलिसी को हम उस स्टेट की Excise policy भी कहते हैं। इस Excise policy के अनुसार आमतौर पे हर एक स्टेट के अंदर लीकर ट्रेडर्स को लाइसेंसेस बांटे जाते हैं और उसके बदले में उनसे फीस भी वसूल करी जाती है। और ये लाइसेंसेस भी काफ़ी टाइप्स के होते हैं, जैसे कि अगर आपको अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोलना है शराब का तो उसके लिए अलग लाइसेंस, और अगर आपको शराब रिटेल में बेचनी है तो उसका अलग लाइसेंस। और तो और जितने भी होटल्स, रेस्टोरेंट्स या बार्स हैं वो भी बिना लाइसेंस के अपने कस्टमर्स को शराब नहीं सर्व कर सकते, उसके लिए भी एक स्पेशल लाइसेंस लेना पड़ता है। अब लोगों को लाइसेंस तो मिल गए, पर इसके आगे क्या? क्या अब उनकी दादागिरी चलेगी? जी नहीं। ऐसी ही सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए सरकार अपनी Excise policy में एडिशनल रूल्स भी बनाती है जो कि सभी लाइसेंस होल्डर्स को फॉलो करने पड़ते हैं। जैसे कि आप किसको शराब बेच सकते हो, आपकी दुकानें कितने बजे तक खुली रह सकती है, और तो और आप एक दिन में कितनी क्वांटिटी शराब बेच सकते हो। और दोस्तों ये पॉलिसी ये भी बताती है कि किस प्राइस पे शराब बेची जा सकती है, और इसी वजह से कुछ स्टेट्स के अंदर शराब इतनी सस्ती और वहीं कुछ स्टेट्स के अंदर शराब इतनी महंगी मिलती है। इन बेसिक रूल्स के अलावा भी अगर सरकार चाहे तो और रूल्स बना सकती है और एडिशनल टैक्सेस भी लगा सकती है। Chapter 3, national liquor policy और Revenue Collection. देश भर में हाहाकार मचा हुआ है, कहीं पे लोग शराब के नाम पे जहर भी बेच रहे हैं और कहीं पे शराब इतनी महंगी कि गरीब लोग तो अफोर्ड ही नहीं कर पा रहे। जब मन किया सरकार का टैक्सेस बढ़ा दिए और जब मन किया शराब को बैन कर दिया। इसके बाद भी क्या आपको लगता है कि स्टेट्स की अलग पॉलिसीज के कारण हम नागरिकों को कोई फायदा हो रहा है? सुला विनयार्ड्स के सीईओ चैतन्य राठी और सिम्बा बियर के को फाउंडर प्रभतेज सिंह भाटिया ने एक इंटरव्यू में बताया कि स्टेट्स की मनमानी के कारण नुकसान हमेशा से लीकर ट्रेडर्स का ही होता है। जिस साल उनका बजट कम आया उस साल भारी भरकम टैक्सेस लगा दिए गए और इस इंडस्ट्री में काम करने वाले लोगों के पास ना ही तो कोई जॉब सिक्योरिटी है और ना ही कोई इंसेंटिव्स है, और इसी वजह से ये हाई टाइम है कि इस देश के अंदर एक National Liquor Policy बना देनी चाहिए। पर जैसा कि हमने चैप्टर 1 में देखा कि पीने वाली शराब के ऊपर कोई भी लॉ सिर्फ स्टेट्स बना सकता है, तो क्या ऐसा पॉसिबल है कि इंडिया के अंदर एक नेशनल पॉलिसी बना दी जाए?
जी हाँ, ऐसा पॉसिबल है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा। अगर पार्लियामेंट एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ले आए जिससे वो सेवेंथ शेड्यूल में जो स्टेट लिस्ट की सब्जेक्ट है उसको उठा के अगर कॉन्करेंट लिस्ट में डाल दे तो ये मुमकिन है, जिससे कि यूनियन गवर्नमेंट के पास पावर आ जाएगी एक नेशनल लॉ बनाने की। और अगर फ्यूचर में कोई भी ऐसा अमेंडमेंट आता है तो ये पहली बार नहीं होगा, क्योंकि पहले भी फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा स्टेट लिस्ट की पांच एंट्रीज जैसे कि एजुकेशन, फॉरेस्ट एक्सेट्रा को उठा के कॉन्करेंट लिस्ट में डाल दिया गया था। पर क्या नेशनल पॉलिसी आने से हमारी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी? अगर ऐसी पॉलिसी आ जाती है तो स्टेट्स का मेजॉरिटी रेवेन्यू रिसोर्स ही खत्म हो जाएगा। दोस्तों, हर साल शराब पे टैक्स लगा के स्टेट गवर्नमेंट्स भारी भरकम रेवेन्यू कमाती है। फाइनेंशियल ईयर 2020 के अंदर आरबीआई की रिपोर्ट्स के अनुसार उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट का एक्साइज रेवेन्यू सबसे हाईएस्ट रहा, यानी कि रुपीस 31,500 करोड़, जो कि उसके टैक्स रेवेन्यू का 22% था। और सेकंड हाईएस्ट रहा कर्नाटका का, जिसका एक्साइज रेवेन्यू बना रुपीस 20,950 करोड़, जो कि उसके एक्साइज रेवेन्यू का 20% था। और वहीं पंजाब को मिला रुपीस 6,200 करोड़, जो कि उसके एक्साइज रेवेन्यू का 16.5% था। और हमारी कैपिटल दिल्ली को मिला रुपीस 6,000 करोड़, जो कि उसके एक्साइज रेवेन्यू का 14% था। दोस्तों, शराब का इतना बड़ा रेवेन्यू रिसोर्स होने के बावजूद भी कुछ स्टेट्स जैसे कि बिहार, गुजरात, मिजोरम, नागालैंड और लक्षद्वीप के अंदर शराब पे बैन लगा हुआ है। पर यहाँ पे भी प्रॉब्लम ये है कि ये बैन इफेक्टिवली इम्प्लीमेंट कभी नहीं हो पाया और इन स्टेट्स के अंदर अभी भी ब्लैक मार्केटिंग माफियाज चल रहे हैं। Chapter 4, the Delhi controversy. आज Liquor Policy की कंट्रोवर्सी के कारण दिल्ली की सरकार हिल चुकी है और ये एक बहुत ही बड़ा पॉलिटिकल मुद्दा बन चुका है। इसकी शुरुआत होती है 7 नवंबर 2021 से, जब पहली बार नई Excise policy को लागू करा गया था और सरकार ने बताया कि ये पॉलिसी रेवोल्यूशनरी रहेगी। पर क्यों ऐसा? इसलिए क्योंकि पहली बार सारी लीकर इंडस्ट्री को प्राइवेटाइज कर दिया गया और उसके लिए दिल्ली को 32 जोन में डिवाइड करा गया, जिसमें 849 दुकानें खोलने का प्रावधान किया और इसके अलावा हर एक म्यूनिसिपल वार्ड में भी 2 से 3 दुकानें खोलने का प्रावधान किया।
और ऐसे लोगों को लाइसेंसेस बांटने शुरू कर दिए बिडिंग प्रोसेस के थ्रू। और सबसे अहम बात, दिल्ली के अंदर शराब के ठेकों को सुबह तीन बजे तक खुलने की भी अनुमति दे दी गई थी और पहली बार शराब की होम डिलीवरी भी शुरू कर दी गई थी। और ऐसा पहली बार हुआ कि दिल्ली की सरकार ने लीकर ट्रेडर्स को किसी भी दाम पे शराब बेचने की छूट दे दी, चाहे तो एमआरपी पे और चाहे तो उससे कम या ज़्यादा पे भी। और सरकार ने ये दावा किया कि इस पॉलिसी के बाद जितने भी इलीगल माफिया चल रहे हैं वो सारे ख़त्म हो जाएंगे और तो और शराब खरीदना एक अलग एक्सपीरियंस बन जाएगा लोगों के लिए। अगर ये पॉलिसी इतनी ही अच्छी थी तो फिर प्रॉब्लम क्या है? एक्चुअली इस पॉलिसी के अंडर मिलने वाली licence fees that is rupees one hundred and forty four point thirty six crore rupees माफ कर दी गई और तो और रुपीज़ फिफ्टी हर एक बियर के केस पे मिलने वाली इंपोर्ट पास फीस भी माफ़ कर दी गई, ये बताते हुए कि बेचारे लोग कोरोना में बहुत सफ़र कर चुके हैं, इसीलिए अब हम इनसे लाइसेंस फीस नहीं लेंगे। और इस पॉलिसी ने Delhi excise act, excise rules etcetera ऐसे बहुत सारे लॉज का ग्रॉस वायलेशन करा था। और सबसे बड़ी बात, ये जितनी भी पॉलिसी बनी थी इसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर की तो अनुमति ही नहीं ली गई। और हैरानी वाली बात तो ये थी कि शराब तो बहुत बिक रही है पर सरकारी खजाने में रेवेन्यू बहुत कम आ रहा है। और उसके बाद देखते ही देखते छः महीने के अंदर अंदर जितनी दुकानें बननी थी उससे आधी ही दुकानें रह गई। और फिर खुलासा हुआ सबसे बड़ी चीज़ का कि मार्केट के अंदर कुछ बड़े प्लेयर्स ने अपनी मोनोपोली बना ली है और इसी वजह से बाकी सारे लोग इस बिजनेस को छोड़ के चले गए हैं। और जब ये सब चीज़ों का खुलासा हुआ तो दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी नरेश कुमार जी ने एक रिपोर्ट भेजी लेफ्टिनेंट गवर्नर श्री वी के सक्सेना को, ये बताते हुए कि कहीं ना कहीं सरकार ने इन पैसों में से कमीशंस लेके बाकी इलेक्शंस में इसका इस्तेमाल करा है। और फिर होना क्या था, दिल्ली की इकोनॉमिक ऑफेंसेस विंग ने अपनी इन्वेस्टिगेशन चालू कर दी और देखते ही देखते इन चीज़ों का खुलासा होने लग गया। और अब क्योंकि दिल्ली के स्कैम का भांडा फूटने वाला था, इसीलिए डेप्यूटी सीएम श्री manish sisodia ने इस पॉलिसी को वापस ले लिया, ये बताते हुए कि हम फिर से पुरानी पॉलिसी ही लागू करेंगे। और उसके बाद cbi की रेड भी पड़ जाती है manish sisodia और उनके कुछ पार्टी के एमपीज के ऊपर। और ये कहानी यहाँ तक ही खत्म नहीं होती है, क्योंकि दिल्ली के मार्केट में ऑलरेडी एक मोनोपोली बन चुकी थी और पुरानी पॉलिसी के आ जाने के कारण मोनोपोली वाले लोगों को भारी भरकम नुकसान हुआ, जिसके कारण वो हो गए सरकार के खिलाफ। उनमें से एक व्यक्ति Dinesh Arora ने जाके सरकार के जितने भी लोग शामिल थे उनके नाम बता दिए। और अंत में दोस्तों होना क्या था, manish sisodia को अरेस्ट कर लिया गया on the grounds of criminal conspiracy, जो कि पनिशेबल है section 120 B of the Indian Penal Code and falsification of accounts, जो कि पनिशेबल है under section 477 A of IPC. Chapter 5, the way forward. दोस्तों, इंडिया के अंदर जहां लोग इंपोर्टेड शराब को बहुत पसंद करते हैं, वहीं काफ़ी सारे ऐसे गरीब लोग भी हैं जो सिर्फ थैली वाली शराब ही अफोर्ड कर पाते हैं और इसी मीथेनॉल पॉइजनिंग के कारण हर साल हज़ारों लोगों की मौत होती है। और कहानी यहीं तक ख़त्म नहीं होती है। Ministry of Social Justice and Empowerment ने 2019 में एक सर्वे कंडक्ट कराया था, जिसके अनुसार 57 मिलियन से ज़्यादा इंडियंस अल्कोहल की एडिक्शन से प्रभावित हैं और उसका एंड रिजल्ट निकलता है यूजुअली सुसाइड्स और डेथ्स के अंदर। शराब हमारे समाज का एक बहुत बड़ा सोशल इविल भी है, क्योंकि इसके कारण महिलाओं के अगेंस्ट जितने भी क्राइम्स होते हैं उनका रेट बढ़ जाता है। और यहीं तक नहीं, बहुत सारे क्राइम्स जैसे कि murder, rape, motor vehicle accident etcetera भी शराब के नशे की वजह से बढ़ते हैं। आज की हमारी सारी डिस्कशन के थ्रू हमने ये तो समझ लिया है कि प्रॉब्लम्स क्या है, but the real question is कि इसका आंसर क्या है। अगर इंडिया के अंदर एक ट्रांसपेरेंट नेशनल पॉलिसी बना दी जाए तो शायद हमारी सारी प्रॉब्लम्स का हल हो सकता है। इस नेशनल पॉलिसी के थ्रू जितना भी इंडिया में करप्शन और इलीगल माफिया चल रहे हैं उनको भी मिटाया जा सकता है। और तो और जितने भी विमेन के अगेंस्ट क्राइम हो रहे हैं उनके खिलाफ एक चेक मेंटेन करा जा सकता है। पर इस पॉलिसी से ज़रूर स्टेट्स के रेवेन्यू पे तो असर पड़ेगा ही, इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि पार्लियामेंट एक ऐसी पॉलिसी लेके आए जिससे वो लोगों के इंटरेस्ट और सरकार के इंटरेस्ट दोनों को बैलेंस कर सके। Thank you दोस्तों, और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए।